नानाविचारसुश्रान्तो धीरो विश्रान्तिमागतः न कल्पते न जानाति न शृणोति न पश्यति।
पहली पंक्ति हो तो स्पष्ट ही है कि इसमें जो ये सब दिखाई देता है ये सिर्फ भाव है, इसमें परमार्थ कहीं नहीं है, किंचित भी परमार्थ नहीं है, भाव भर है, ठीक है, मानसिक है, मानस है। उससे अर्थ यही है कि आखिरी नहीं है, ये चीज़ जो है ये आखिरी नहीं है, इसके पीछे भी कुछ है। जैसा दिखता है उस दिखने को ही आखिरी मत मान लेना, जैसा दिखता है उसके दिखने को ही आखिरी मत मान लेना। जो दिखाई देता है इससे कुछ बहुत महत्वपूर्ण, इससे कुछ बहुत आगे का ऐसा है जो दिखाई नहीं देता पर है जरूर। नकली है ये नहीं कहा जा रहा, ये कहा जा रहा है कि उतना ही नहीं है जितना दिखाई देता है। जो दिखाई देता है वो बात आखिरी नहीं है, पारमार्थिक नहीं है। जिसमें कहा गया है ना कि न किंचित परमार्थतः, उसका कारण यह है कि देखिए तीन तल हैं जिन पे हमें प्रतीतियां होती हैं, पारमार्थिक उसमें से आखिरी होता है, हम्म उससे पहले दो तल और भी होते हैं, हम उनकी चर्चा कर चुके हैं। कौन से होते हैं दो?
प्रातिभासिक है।
प्रातिभासिक और सत्य के तीन तल होते हैं ना। सबसे शुरू में तो प्रातिभासिक होता है, आखिरी पारमार्थिक होता है, बीच वाले को क्या बोलते हैं?
आध्यात्मिक
आ से ही शुरू होता है, आध भी आता है पर आगे आधि भौतिक, आधि भौतिक।
आधिदैविक आधिभौतिक।
तो बस ये कहा जा रहा है कि जो दिखाई देता है ये आधिभौतिक है, ये पारमार्थिक नहीं है, न किंचित परमार्थतः।
प्रातिभासिक मतलब जो कल्पना,
कल्पना,
आदि भौतिक मतलब
जो इमेजिन।
जो आभास होता है प्रातिभासिक
जो भूत हैं, आधिभौतिक, हाँ आधिभौतिक, ये सब इमेजिनेशन, फैक्ट एंड ट्रुथ, उस तरीके से
जो फील होता है माइंड प्रोजेक्ट करता
एक सेकेंड, अगर इसके इंग्लिश के करेक्ट वर्ड होंगे तो।
इमेजिनेशन, फैक्ट, ट्रुथ। फिर आगे कहा गया है जो दूसरी पंक्ति है, ठीक है, उसको लेकर के ही कंफ्यूजन है, उसको देखते हैं।
नहीं है अभाव स्वभाव का, उसमें जो भाव में दिखाई देता है और उसमें भी जिसका अभाव प्रतीत होता है। ठीक है, शब्द थोड़े उलझे हुए हैं पर समझिएगा।
I think close of false है क्या?
हम्म, हाँ वही एग्जैक्टली वही है। नहीं है अभाव स्वभाव का, उसमें भी जो दिखाई देता है और उसमें भी जो दिखाई नहीं देता, दोनों का ही स्वभाव एक ही है। हो भी नहीं और हर जहां हो। नहीं समझ रहे हो? नहीं है अभाव स्वभाव का कहीं भी। सत्य सर्वथा सदैव है, जब दिखे तब भी है और जब ना दिखे तब भी है। यह कहा जा रहा है कि स्वभाव का अभाव कहीं भी नहीं है, न भाव में न अभाव में। स्वभाव समझिए सत्य, सोर्स, स्रोत है। ठीक है, लिख लीजिए, स्वभाव स्रोत है, उसका अभाव कहीं नहीं है। इसका मतलब जो कुछ है स्रोत से ही है। एक वीडियो डाला हुआ है जिसकी हेडिंग एग्जैक्टली यही है, truth is the source of imagination and facts. जो प्रतीत होता है वो भी उसी से आ रहा है और जो प्रतीत नहीं होता वो भी उसी से आ रहा है। सब कुछ उसी से आ रहा है। स्वभाव का अभाव कहीं नहीं है। स्वभाव माने सत्य, स्वभाव वही है। हुँ? सत्य का अभाव कहीं नहीं है, बस इतनी सी बात कही जा रही है। सत्य सर्वदा सदैव है।
तो फिर जो प्रतीत होता है उसके पार जाने का फिर मन सोचता ही क्यों है? जो है वो भी सत्य है, क्योंकि
मन जो है वो भी सत्य है, हाँ बिल्कुल है, जो भी है वो सत्य है ही, पर यदि उसे सत्य रूप में देखा जाए, ऐसे समझिए, आप एक दीवार को देखते हैं, वो दीवार आपके लिए हजार अर्थ लेकर के आती है, वो अर्थ लगातार बदल रहे हैं।
वही दीवार थोड़ी देर में हो सकता है न रहे, नहीं ही रहेगी, नहीं ही रहेगी। पक्का है कि समय बीतेगा और दीवार जाएगी। कोई दीवार ऐसी नहीं है जो अनंत काल से आज तक खड़ी हो, हर दीवार गिरेगी। दीवार को लेके आपके जो अर्थ हैं वो लगातार गिरेंगे, क्योंकि कोई दृष्टि ऐसी नहीं है जो सदा एक सी हो। फिर आप ही उसको सत्य नहीं कह पाओगे क्योंकि बदल गया। यदि आप उस दीवार को ऐसे देख पाओ कि वो सत्य ही है, कभी बदलेगी नहीं, तो बहुत बढ़िया। दिक्कत ये नहीं है कि दीवार असत्य है, दिक्कत ये है कि आप ही थोड़ी देर में बोलोगे कि वो तो असत्य था। भाई आपका आज एक नजरिया है एक वस्तु के प्रति, थोड़ी देर पहले दूसरा नजरिया था, अभी वो पहले वाला नजरिया कैसा लगता है?
हाँ, झूठा सा।
तो आप ही कह रहे हो ना कि वो असत्य था। दिक्कत बस यही है। परमार्थ आके आपसे अपेक्षा नहीं कर रहा है कि दीवार को झूठा बोलो और स्रोत को सच्चा बोलो। स्रोत ने ऐसी कोई शर्त नहीं रखी है आपके सामने। स्रोत बिल्कुल ऐसी कोई शर्त नहीं रखा है कि दीवार झूठी है, मैं सच्चा हूं, आदमी झूठा है, परमात्मा सच्चा है। स्रोत नहीं आकर के ये कह रहा है, ये आप ही तो कहते हो। आपको आदमी में स्रोत दिखाई देता है क्या? स्रोत ने तो अपने आप को पूरे तरीके से आदमी में भी, दीवार में भी, जानवर में भी, पौधे में, सब में प्रकट कर दिया है, पर आपको दिखाई देता है क्या? तो बिल्कुल नहीं कहा जा रहा है कि इसके पार जाना है। ठीक है, आपको अगर इसमें सत्य दिखता हो तो पार बेशक मत जाओ, पर आपको दिखता कहां है? आप खुद ही बोलोगे थोड़ी देर में कि असत्य है।